मिला है मुझे वहाँ से mock test, test series, live classes, recorded classes की वजह से। And thank you so much for Adda team.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम नरेश है और मैं सर आज बहुत ही खुश हूँ क्योंकि ये जो हाल में SSC जीडी का रिजल्ट आया उसमें मेरा सिलेक्शन हो गया है और इसमें इसके लिए मैं धन्यवाद बोलना चाहूँगा SSC Adda247 के पूरे टीम को और ख़ासतौर पर अतुल सर को। अतुल सर का रीजनिंग का क्लास मुझे बहुत ही अच्छा लगा और जिसके कारण मैं ये रिजल्ट आज निकाल पाया हूँ। Thank you, thank you for all Adda247 team, thank you, thank you.
नमस्कार दोस्तों, आज मैं बहुत खुश हूं क्योंकि मेरा SSC जीडी में सिलेक्शन हुआ है और इसके लिए मैं SSC Adda247 का धन्यवाद करना चाहता हूं। धन्यवाद करना चाहता हूं पवन सर और अतुल सर का। Thank you.
दोस्तों, मैं हूं अतुल अवस्थी और आप सभी को जैसा कि मैंने कहा था कि सिलेक्शन होने के बाद हम सब बिताएंगे 12 घंटे और लंच डिनर सब हम सब साथ में करेंगे। मतलब कि आप लोग हमेशा जो कमेंट करते हैं कि सर मोबाइल नंबर दे दीजिए, सर एड्रेस बता दीजिए, सर कहाँ है, तो ये सब हमें भी लगता है कि यार तुम लोग हमेशा हमारे भाई और हमेशा हमारे एक रिलेटिव जैसा है कि भाई आप लोग इतना विश्वास रखते हैं, रोज हमारे पे इतनी लाइव वॉचिंग आती है। तो दोस्तों आप सब बस हमसे मिलने के लिए एक काम कर दीजिए, फिर इसके बाद हम आपके और आप हमारे, क्योंकि आप शब्द हैं तो हम अर्थ हैं और आप भी हम व्यर्थ हैं। तो दोस्तों बस आप एक बार सिलेक्शन पा, पा लीजिए, इसके बाद हम बिताएंगे 12 घंटे आपके साथ। और इन सभी विद्यार्थियों का जो आप मेरे साथ देख रहे हैं, इन सभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि ये मेरे साथ आज हैं और ये मेरा भी परम सौभाग्य है कि मैं इनके साथ हूं। क्यों आशुतोष सर?
बिल्कुल दोस्तों, तो आपका वेट रहेगा अगले रिजल्ट के आने के बाद जब आप सेलेक्ट होकर के इसी तरह अड्डा के ऑफिस में आएंगे और पूरे दिन को हमारे साथ सेलिब्रेट करेंगे। कीप वॉचिंग SSC Adda247 और प्लीज चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.
नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं आपका दोस्त पवन मोरल स्वागत करता हूं आप सभी का अपने परिवार SSC Adda247 YouTube channel पर। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग शानदार होंगे, जबरदस्त होंगे और प्यारे बच्चों मजे में होंगे। आज की ये शानदार सी क्लास, जैसा कि कल आपने देखा होगा, कल मैंने आपको कराना शुरू किया था भारत के पड़ोसी देश, यानी कि वो भारत के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं जिनसे भारत की बाउंड्री टच होती है। प्यारे बच्चों, कंचन जी, अगर आपको मेरी क्लास पढ़नी है और वो भी थ्योरी वाली, तो आप पढ़ सकती हैं। मैं आपको यहाँ वन लाइनर क्वेश्चन कराने के लिए नहीं आया हूँ, ठीक है बच्चों। अगर आपको करना है, अगर आपको वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ने हैं तो आप मेरी दूसरी क्लास में आइएगा, यहाँ सिर्फ थ्योरी वाले बच्चे मुझे चाहिए। तो आप सभी बच्चों को पवन मोरल का नमस्कार, राधे राधे, जय हिंद। और शुरुआत करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इस टाइम पर ही सर की क्लास होती है। चलिए अगला पॉइंट मेरे प्यारे बच्चों आपके सामने लेके आऊं तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने कल आपको कुछ कराना शुरू किया था।
रवि भाई सिर्फ पढ़ लो यार, इन चीजों में कुछ नहीं रखा आपस में बातचीत करने वाले बच्चों। चलिए आज मेरे प्यारे बच्चों एक बात कह दूं, जिस बच्चे ने अभी तक भी हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड ना किया हो, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। और जिसने जिसने अभी तक मेरे प्यारे बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, वो सभी बच्चे चैनल सब्सक्राइब कर लो। सबसे पहला काम आपका ये होना चाहिए, आप सभी का दायित्व ये होना चाहिए कि जल्दी से मेरे प्यारे साथियों क्या कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो बस, ताकि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए <clears throat> तो प्यारे बच्चों चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टॉपिक मैं आपको लेके ही चलता हूं। आप सभी को पता है कि हम पढ़ रहे थे भारत के पड़ोसी देश, और पड़ोसी देशों में हमने कल पढ़ा था पाकिस्तान। क्या पढ़ा था प्यारे बच्चों? पाकिस्तान। यानी कि पाकिस्तान हम लोग कल अच्छे से कर चुके हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा आगे लेके चलता हूं। तो मेरे प्यारे बच्चों अब हम सबसे पहले आपको थोड़ा सा अलग लेके चलता हूं, यानी कि हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो टॉपिक चल रहे थे भारत के पड़ोसी देश। वो टॉपिक क्या चल रहे थे प्यारे साथियों, आप सभी जानते हैं कि कल मैं आपको पढ़ा रहा था भारत के पड़ोसी देश। कल आपका ये टॉपिक चल रहा था कि भारत के पड़ोसी देश कितने हैं। तो प्यारे साथियों आप सब बताएंगे कि भारत के पड़ोसी देश कितने हैं, जरा बताइएगा। हल्का छोटा सा सवाल मैं आपसे पूछूंगा कि भारत के पड़ोसी देश कितने हैं। बेटा आपकी प्रॉब्लम को मैंने आगे भेज दिया है, आज शाम तक ठीक हो जाएगी। मुझे आप ये बताओ विशाल भाई कि भारत के कुल पड़ोसी देश कितने हैं, सभी बच्चे जवाब दीजिएगा। भारत के पड़ोसी देश कितने हैं? तो जिसको ना पता हो वो सब लिख लीजिएगा कि भारत के पड़ोसी देशों की संख्या सिर्फ नौ है। कितने बच्चों? भारत के पड़ोसी देशों की संख्या नौ है, जिसमें से मेरे प्यारे साथियों सात देश ऐसे हैं जिनसे स्थलीय सीमा लगती है, यानी कि सात देश ऐसे हैं मेरे प्यारे साथियों जिनसे स्थलीय सीमा लगती है, और दो देश ऐसे हैं जिनसे भारत की वाटर बॉर्डर यानी कि जलीय सीमा लगती है। क्या लगती है प्यारे बच्चों? जलीय सीमा लगती है। तो मुझे उम्मीद है कि शायद आप इस बात को कल अच्छी तरीके से समझ गए कि वो कौन कौन से देश हैं। हर किसी बच्चे को याद होगा कि मेरे बचपन का सपना एमबीए करने का। ये बात मैं आपको अच्छी तरीके से करा चुका हूं, यानी कि कल मैंने आपको कराया था, सुनते रहना बस दो मिनट में रिवीजन करा दूंगा। कल मैंने आपको कराया था मेरे बचपन का सपना, किसका? मेरे बचपन, बी सी पी एन, बचपन का सपना क्या करने का प्यारे साथियों? बचपन का सपना एमबीए करने का। क्या करने का साथियों? एमबीए करने का। तो अब आपको बहुत अच्छी तरीके से यह बात बताई गई थी कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं वो नौ देश हैं, जिनमें से सात देश ऐसे हैं जिनसे भारत की स्थलीय सीमा लगती है, दो देश ऐसे हैं जिनसे जलीय सीमा लगती है। उनमें से पहला है श्रीलंका। पहला क्या है प्यारे बच्चों? श्रीलंका। और दूसरा क्या है? मालदीव। सभी बच्चे लिख लो, जो ना लिख पाया हो कल, जो कल ना लिख पाया हो वो आज लिख लेगा। देखो प्यारे साथियों, दो देश ऐसे हैं जिनसे भारत से लगता है वाटर बॉर्डर और सात देश ऐसे हैं जिससे लगता है लैंड बॉर्डर। वो सात देशों में अगर हम बात करें तो बी फोर होता है प्यारे साथियों बांग्लादेश। बी फोर क्या होता है? अगर हम बी फोर की बात करूं तो आप मेरे प्यारे साथियों देखेंगे कि सर जी बी फोर होता है बांग्लादेश। क्या होता है? अगर मैं बी फोर की बात करूं तो यहां आप लिखेंगे सर बांग्लादेश होता है, सब बच्चों को याद होना चाहिए। अब अगर मैं दूसरे देश की बात करूंगा, दूसरा देश कौन सा है, तो प्यारे साथियों आप लिखेंगे सी फोर होता है चीन। अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे साथियों पी, पी फोर हो गया आपका पाकिस्तान। अगर मैं बात करूं मेरे लाडलो एन, एन फोर हो गया नेपाल। अगर मैं आपसे पूछूं एम, तो एम फोर हो गया म्यांमार, जिसे म्यांमार भी कहा जाता है। आगे चलोगे तो प्यारे बच्चों बी फोर हो जाएगा भूटान और ए फोर हो जाएगा आपका क्या, ए फोर हो जाएगा लाडलो अफगानिस्तान। तो सबसे पहले वो नो कंट्री जान लीजिएगा कौन कौन सी कंट्री है जिससे भारत की सीमा लगती है। तो आप लोग बताएंगे सर जी बांग्लादेश है, चाइना है, पाकिस्तान है, नेपाल है, म्यांमार है, भूटान है और अफगानिस्तान है। इनसे भारत का लैंड बॉर्डर लगता है। लेकिन दो देश ऐसे हैं जिनसे भारत का वाटर बॉर्डर लगता है और वो वाटर बॉर्डर लगने वाले दो देशों का नाम क्या है? एक तरफ है श्रीलंका और दूसरी तरफ है आपका मालदीव। कल मैंने आपको पाकिस्तान कराया था। क्या कराया था प्यारे बच्चों? पाकिस्तान। यहाँ एक सवाल और पूछ सकता है, यहाँ पर एक सवाल और पूछ सकता है। मैंने कल आपको बताया था कि बताइए भारत से आ, कितनी सीमा लगी हुई है पाकिस्तान की। यहाँ ये सवाल भी पूछा जा सकता है कि मेरे प्यारे साथियों बांग्लादेश की कितनी सीमा लगी है। तो मैंने कल आपको बताया था चार हजार छियानवे पॉइंट छह किलोमीटर की सीमा लगी हुई है। ठीक है, अगर हम बात करूं मेरे प्यारे बच्चों, ये देखो चाइना से कितनी सीमा लगी हुई है, तो चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा लगी हुई है। ये भी कल आपको कराया था। पाकिस्तान से कितनी सीमा लगी हुई है, तो पाकिस्तान से तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर सीमा लगी हुई है। इसके बाद मैंने आपको बताया था जैसे भूटान की छह सौ निन्यानवे किलोमीटर लगी हुई है, इसकी सत्रह सौ उनचास किलोमीटर लगी हुई है, अफगानिस्तान की एक सौ छह किलोमीटर लगी हुई है। कितनी? एक सौ छह किलोमीटर। अब ये मैंने कल करा दिया था। कल मैंने इतना कराने के बाद आपको पढ़ाया था मैंने पाकिस्तान। क्या पढ़ाया था? पाकिस्तान। क्या पाकिस्तान के सारे सवाल आपको याद हैं?
पाकिस्तान जो मैंने आपको कराया था उससे रिलेटेड सारे सवाल आपको याद है बच्चों? तो मैं कुछ सवाल पूछ रहा हूं, जवाब देना। मैं कुछ आपसे सवाल पूछ रहा हूं, जवाब देना उनका। जैसे कि आपको बताना है, अगर मैं यहाँ रिवीजन कराऊं पाकिस्तान का, तो प्यारे बच्चों आप ये बताओ, ये जो पाकिस्तान, ये जो पाकिस्तान है मेरे प्यारे बच्चों, इस पाकिस्तान का नामकरण किसने किया था? मैं चार सवाल पूछूंगा आपसे, चार से पांच सवाल आप जवाब दीजिएगा। पाकिस्तान का नामकरण किसने किया था? पहला सवाल, यानी कि जो पाकिस्तान था उस पाकिस्तान का नामकरण किसके द्वारा किया गया था? तो आप सभी जानते हैं पाकिस्तान नाम किसने दिया था। तो प्यारे साथियों चौधरी रहमत अली ने। किसने दिया था? चौधरी रहमत अली जी ने दिया था। किसने दिया था दोस्तों? चौधरी रहमत अली ने दिया था। पूछा गया सवाल है, किसने दिया था? चौधरी रहमत अली ने। आपको बता दूं पाकिस्तान की मांग करने वाला कौन था? अगर बात की जाती है मांग की कि भैया पाकिस्तान की मांग कौन कर रहा था, तो प्यारे बच्चों मांग करने वाले का नाम था मोहम्मद अली जिन्ना। क्या नाम था दोस्तों? मांग करने वाले का नाम क्या था? मांग करने वाले का नाम है मोहम्मद अली जिन्ना। क्या नाम है दोस्त? मोहम्मद अली जिन्ना। ये थी पाकिस्तान की मांग करने वाली। अब आपको बताना है पाकिस्तान के कितने राज्यों की सीमा भारत से लगती है? पाकिस्तान से कितने राज्यों की सीमा लगती है, जरा बताइए। भारत के कितने राज्य ऐसे हैं जो अपनी सीमा पाकिस्तान से टच करते हैं? तो मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि मेरे प्यारे बच्चों पंगु राज, यानी कि एक राज्य पंजाब है, क्या है? एक राज्य पंजाब है, दूसरा राज्य आपका गुजरात है, क्या है बच्चों? गुजरात है, और तीसरा है राजस्थान, क्या है बच्चों? राजस्थान। और मैंने आपको बताया था एक यूनियन टेरिटरी की लगती है जो है आपका लद्दाख। क्या है बच्चों? लद्दाख। जरा एक पॉइंट और सुन लो, गुजरात में एक ऐसी जगह पड़ती है जिसका नाम है सरक्रिक। अब जरा सुनते रहना, गुजरात में एक ऐसा जगह पड़ती है जिसका नाम है सरक्रिक। अब बेटे प्यारो यहां देखो जरा एक मिनट को, सवाल ये पूछा जाता है कि सरक्रिक को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है? सरक्रिक को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है बहुत ज्यादा? कौन बच्चा बता सकता है? कौन बच्चा बता सकता है? मैंने आपने मैंने को बताना है कि सरक्रिक को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है। तो सरक्रिक मेरे प्यारे बच्चों आपको बता दूं, सरक्रिक हमारे देश, हमारे सिर में दर्द करने वाला देश कौन सा है? पाकिस्तान। तो प्यारे बच्चों सरक्रिक को लेकर गुजरात सरकार, क्या बच्चों, गुजरात व पाकिस्तान के बीच विवाद चल रहा है, वह पाकिस्तान के बीच विवाद चल रहा है। अगर ऑप्शन में ये ना दिया गया हो तब आपका जवाब इंडिया और पाकिस्तान आ जाएगा। तब आपका जवाब, अगर ऑप्शन की बात करूं, अगर मैं अकॉर्डिंग टू द ऑप्शन चलूं तो इसका आंसर क्या आ जाएगा बच्चों? <clears throat> इसका आंसर आ जाएगा पाकिस्तान व भारत, तब इसका आंसर ये आ जाएगा। ये बात ध्यान रख लीजिएगा। आपसे पूछेगा मेरे प्यारे बच्चों, आप अच्छी तरीके से जानते हैं इस सर क्रीक को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है, तो भारत और पाकिस्तान के बीच विवाद चल रहा है। पाकिस्तान और भारत भी कह सकता है, गुजरात और पाकिस्तान भी कह सकता है। आप डिपेंड करता है आपके ऑप्शन पर कि क्या ऑप्शन वहां पे दिया गया है। ठीक है बच्चों, तो ये मैंने आपको कल पढ़ा दी है सारी चीजें, ये वाला पॉइंट नहीं पढ़ाया था, इसे लिख लीजिएगा। ठीक है, ये वाला पॉइंट मैंने आपको नहीं पढ़ाया था, इसे प्लीज आप लिख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलो अब हम आपको लेके चलते हैं थोड़ा सा और आगे, और, और आगे मेरे प्यारे दोस्तों क्या है अगला सुनो, अगला पॉइंट कौन सा है उसे सुनिएगा। अब अगर आपको बताना है कि पाकिस्तान ने भारत पर कब कब अटैक किए हैं, पाकिस्तान ने भारत पर कब कब अटैक किए हैं, जरा बताइएगा कि पाकिस्तान ने भारत पर कब अटैक किए हैं। ऑप्शन में दोनों कभी नहीं आएंगे, ऐसा कभी भी नहीं होगा, कभी भी ऐसा नहीं होगा। आप मुझे ये बताओ कि पाकिस्तान ने भारत पर कितनी बार अटैक किया है, पाकिस्तान ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया है, बताओ जल्दी से। भारत पर कितनी बार अटैक किया है जल्दी बताओ विद इन डेट। भारत ने भारत ने कभी आक्रमण पाकिस्तान पर पहले नहीं किया। जब पाकिस्तान अटैक करता है तो फिर हमें उसका मुंह तोड़ जवाब देना पड़ता है। पाकिस्तान ने जितनी बार भी अटैक किया है वो उतनी बार पिट कर गया है। मेरे प्यारे बच्चों आपको बता दूं, पाकिस्तान ने पहली बार भारत पर अटैक किया था 1948 में। कब किया था लाडलो? 1948 में किया था। दूसरी बार किया था 1965 में। तीसरी बार किया था मेरे प्यारे बच्चों 1971 में। कब किया था? 1971 में। और चौथी बार किया था मेरे लाडलो, चौथी बार किया था, आप अच्छी तरीके से जानते हो, 1999 में। इसमें से किस युद्ध को कारगिल का युद्ध कहा गया था? तो आप उसे भी लिख लेंगे कि ये वो युद्ध है जिसे कारगिल का युद्ध कहा जाता है, जिसे क्या बोलते हैं? कारगिल का युद्ध बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? कारगिल का युद्ध बोलते हैं। ये भी आपका क्लियर हो गया। अब बात यहां आती है जो कई बार पेपर में पूछी जा चुकी है, वो ये है कि ऐसा कौन सा अटैक था पाकिस्तान वाला जब पाकिस्तान ने इंडिया पर अटैक किया हो और भारत के एक मेजर शहीद हुए थे उसमें, जिनका नाम मेजर सोमनाथ शर्मा था, उन्हें परमवीर चक्र कब दिया गया था? बताइएगा जरा। आपको बताना है कारगिल दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है, कारगिल दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है, कारगिल दिवस। पहला प्रश्न आपको ये बताना है, कारगिल दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है। और पहला दूसरा सवाल ये है आपके सामने कि कब मेजर सोमनाथ शर्मा को परमवीर चक्र दिया गया था, तो आप लिख लीजिएगा मेजर सोमनाथ शर्मा यहां पर शहीद हो गए थे। मेजर सोमनाथ शर्मा जी, मेजर सोमनाथ शर्मा जी या 1948 में शहीद हो गए थे। उसके उपरांत उन्हें परमवीर चक्र दिया गया था। और जिस बच्चे को ये ना पता हो कि कारगिल दिवस कब मनाते हैं, तो सभी लिख लो प्यारे बच्चों, 26 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 26 जुलाई के दिन कारगिल दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। अब पाकिस्तान और भारत के बीच जो बॉर्डर है उसका नाम क्या है, तो ये भी सुन लीजिएगा कि पाकिस्तान और भारत के बीच जो बॉर्डर है उसका नाम है रेड क्लिफ। क्या नाम है दोस्तों? भारत और पाकिस्तान के बीच में, मान लो ये आपका भारत देश है और इधर आपका नल्ला पाकिस्तान है, तो आपको बताना है मेरे प्यारे साथियों जो बीच का बॉर्डर है क्या है, ये जो बीच का बॉर्डर है इस बॉर्डर का नाम क्या है, तो आपको अच्छी तरीके से बता सकता हूं मेरे प्यारे बच्चों, इसका नाम है क्या, इसका नाम है लाडलो, क्या नाम है बता चुका हूं पहले, रेड क्लिफ। क्या नाम है दोस्तों? रेड क्लिफ उसका नाम है। ठीक है, चलो यहां तक मैंने आपको कल पढ़ा दिया था, रिवीजन आपका हो गया। अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे दूसरा देश जिसका नाम होगा बांग्लादेश। आज हम पढ़ने वाले हैं दूसरा देश जिस देश का नाम होगा बांग्लादेश। यानी कि सबसे पहले हम तुम्हें बता दें कि आज हम पढ़ने वाले हैं बांग्लादेश। ध्यान रखना, बांग्लादेश से पेपर में सवाल हर बार आता है। पहला सवाल मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश कब आजाद हुआ। पहले बात तो आप ये सुन लीजिएगा, बांग्लादेश कब आजाद हुए, बांग्लादेश का राष्ट्रपिता किसको कहा जाता है, ये सारी की सारी चीजें आज तुम्हें इस क्लास में पता लग जाएंगी। लेकिन यार तुम लोग थ्योरी पढ़ाने लायक हो नहीं, समझ रहे हो ना, तुम लोगों को थ्योरी नहीं पढ़ाई जाए, तुम्हें ऐसी आदत पड़ी हुई है कि तुम्हें वही टीचर अच्छे लगते हैं जो वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ाते हैं। हम जैसे टीचर तुम्हें अच्छे नहीं लगते जो हम तुम्हारे लिए इतनी मेहनत करते हैं। बस तुम्हारे लिए वही अच्छा है कि पहले का आंसर बी होगा, दूसरे का आंसर सी होगा और तीसरे का डी होगा। मैं भी अब ऐसे ही किया करूंगा, आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा। तो सबसे पहले आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, बांग्लादेश कब आजाद हुआ था? तो बांग्लादेश मेरे प्यारे साथियों 16 दिसंबर 1971 को आजाद हुआ। कब हुआ? 16 दिसंबर 1971 को आजाद हुआ। इसमें सबसे ज्यादा सहयोग किसका रहा था? सबसे ज्यादा सहयोग किसका रहा था? तो तुम्हें फिर से बता दूं, इसमें सबसे ज्यादा सहयोग रहा था इंदिरा गांधी जी का। किसका सहयोग रहा था? इनमें सबसे ज्यादा सहयोग रहा इंदिरा गांधी जी का। अब जरा पहले मेरी बात सुनिएगा, अगर बांग्लादेश समझना चाहते हो तो आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, लेकिन आपको एक मिनट मेरी बात सुननी होगी। देखो प्यारे साथियों, दरअसल में क्या था, 1971 से पहले दो पाकिस्तान हुआ करते थे।
1971 से पहले दो पाकिस्तान हुआ करते थे, जिसमें एक था आपका पूर्वी पाकिस्तान और एक हुआ करता था पश्चिमी पाकिस्तान। यानी कि दो पाकिस्तान थे और दोनों तरफ से भारत पर आक्रमण किया जाता था, यानी कि एक पश्चिमी पाकिस्तान और एक पूर्वी पाकिस्तान। इंदिरा गांधी उस समय भारत देश की प्रधानमंत्री थी, तो उन्होंने सोचा ऐसा ना किया जाए, इन दोनों देशों को ही अलग कर दिया जाए। तो उन्होंने चाल चली और मेरे प्यारे बच्चों पूर्वी पाकिस्तान को पश्चिमी पाकिस्तान से अलग कर दिया और इस वाले हिस्से का नाम क्या पड़ा, बांग्लादेश रखा गया। यानी कि जो बांग्लादेश है वो भी पहले कभी पाकिस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था। समझ में बात आई? जो बांग्लादेश है वो पहले कभी किसका हिस्सा हुआ करता था, वो पाकिस्तान का ही हिस्सा हुआ करता था। बात क्लियर हो जाती है। पाकिस्तान का राष्ट्रपिता किसको माना जाता है, बताइएगा जरा। पाकिस्तान का राष्ट्रपिता किसको माना जाता है, कोई बताओगे भैया कि पाकिस्तान का राष्ट्रपिता किसे मानते हैं? पहला सवाल। दूसरा सवाल, बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है, बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है उसे किसने लिखा है? दूसरा सवाल। बांग्लादेश से भारत की कितनी सीमा लगती है? तीसरा सवाल। आज तुम्हें एक एक पॉइंट में क्लियर करा दूंगा, एक एक पॉइंट तुम्हें क्लियर करा दूंगा, लेकिन यार प्लीज एक बार वीडियो को लाइक और शेयर तो कर दो। अब बताओ 300 बच्चे देख रहे हैं, लाइक करा सोने, इसका मतलब 200 खामोखा ही देख रहे हैं वीडियो को, उन्हें लाइक करने में भी जोर पड़ रहा है। आपस में बात करवा लो, मेरा ये बेटा, मेरी वो दोस्त, मेरा ये दोस्त, मेरा फलाना दोस्त। मैं नहीं आऊंगा कल को पढ़ाने, सीरियसली कह रहा हूं, ईमानदारी कसम से मैं आपको पढ़ाने कल नहीं आऊंगा, ठीक है? आप करो जितनी तुम्हें बातचीत करनी है। I am very serious now at this time, मैं आपको पढ़ाने कल नहीं आऊंगा, ठीक है दोस्त। चलिए अब बस आपको थोड़ा सा आज पढ़ा दूं, जब आया हूं तो क्लास में आपकी। देखो आप पढ़ो वन लाइनर, फिर आपको बता दूं इसका राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है, तो राष्ट्रपिता कहा जाता है शेख मुजीबुर रहमान को। किसको कहा जाता है दोस्तों? शेख मुजीबुर रहमान को कहा जाता है गुरुजी। किसको कहते हैं? शेख मुजीबुर मुजीबुर रहमान को कहा जाता है। दूसरी बात, अगर आपसे पूछे कि बांग्लादेश से भारत की कितनी सीमा लगती है, तो प्यारे बच्चों बांग्लादेश से भारत की कितनी सीमा लगती है, आपको बता देना चाहता हूं चार हजार छियानवे पॉइंट छह किलोमीटर की सीमा लगती है। अब एक बात जो अब अगर कोई भी बच्चा मुझे बता देगा, अगर तुम पहले किसी से भी पढ़े हो तो मुझे जरूर बताइए, मेरी आंख से आंसू आते हैं जब मैं तुम इतनी मेहनत से पढ़ाता हूं और बच्चे सर जी वन लाइनर पढ़ाओ, वन लाइनर पढ़ाओ, दुख दिल दुखता है यार, हम भी तो टीचर है, हम भी तो इंसान है ना, हमारा दिल नहीं दुखता क्या? हम इंसान नहीं है? हम इतनी मेहनत से आके तुम्हें थ्योरी पढ़ाते हैं, फिर तुम बोल के चले जाते हो गुरुजी हमें तो वो पढ़ाओ, वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ाओ, ये समझ में नहीं आता। पता नहीं यार आप लोग क्या कैसे बच्चे हो।
सीमा कितनी लगती है? चार हजार छियानवे पॉइंट छह किलोमीटर की सीमा लगती है। लेकिन कहीं कहीं किताबों में ना ये आपका कितना लिखा होता है, कहीं कहीं पर चार हजार चार हजार सत्तानवे किलोमीटर भी लिखा है। आजकल बहुत सी किताबों में क्या लिखा रहा है, चार हजार सत्तानवे किलोमीटर लिखा रहा है। तो परेशान मत होना, ये भी सही माना जाएगा। वैसे ऑप्शन में दोनों कभी नहीं आएंगे। अभी तक आप इतना ही रखिएगा। आपको बताना है बांग्लादेश और भारत के बीच सीमा रेखा का नाम क्या है। जो बच्चा बताएगा मेरी नजर का सबसे होशियार बच्चा होगा। बांग्लादेश और भारत के बीच सीमा रेखा का नाम क्या है, बताओ अगर किसी को पता हो तो। मैंने आपसे एक सवाल पूछा है कि बांग्लादेश और भारत के बीच जो सीमा रेखा है उसका नाम क्या है। तो प्यारे बच्चों आप कहोगे गुरुजी ये सवाल हमने आज तक कभी पढ़ा नहीं है। आप लोगों ने भारत चाइना के बीच में पढ़ा होगा, भारत पाकिस्तान के बीच में पढ़ा होगा, लेकिन भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा रेखा का नाम आपने नहीं पढ़ा होगा। तो इसे लिख लीजिएगा, इसका नाम है जीरो रेखा, जीरो लाइन। क्या नाम है प्यारे बच्चों? Zero line. अब आप जवाब दे रहे हो, कोई कह रहा रेड क्लिफ, कोई कह रहा कुछ, कोई कह रहा कुछ। बेटा इसका नाम है जीरो लाइन बॉर्डर। क्या नाम है? जीरो लाइन बॉर्डर। ये लिख लो मेरे प्यारे साथियों। भारत और बांग्लादेश के बीच में जो बॉर्डर का नाम है वो अब आप देख लो, एक बच्चे का भी सही नहीं है, सिर्फ किसी एक दो का सही होगा, बाकी सबका रेड क्लिफ और डूरंड चले जा रहा है। रेड क्लिफ है गुरुजी, डूरंड है इसका आंसर। अब देख लो कितने बच्चों का सही था, इसलिए कह रहा हूं प्लीज थोड़ा सा साथ दे दो और आपको सब कुछ क्लियर करा दूंगा। बात करता हूं इनका राष्ट्रगान। इनका राष्ट्रगान का नाम क्या है? राष्ट्रगान है इनका आमार सोमार बंगला। आमार सोमार बंगला, आमार सोमार बंगला। देखो फिर सुन लीजिएगा मेरे प्यारे साथियों, इनके राष्ट्रगान का नाम, जैसे हमारा राष्ट्रगान है जन गण मन अधिनायक जय हो भारत भाग्य विधाता, ये उसकी पहली पंक्ति है। उसी तरीके से बांग्लादेश के राष्ट्रगान की जो पहली पंक्ति है उसका नाम है आमार सोमार बंगला, हमारा बंगला। ठीक है प्यारे बच्चों, अब आपको बता दूं इसके राइटर कौन थे, इसे लिखने वाले कौन थे। तो प्यारे बच्चों इसे लिखने वाले कौन थे? इसे लिखने वाले थे रविंद्रनाथ टैगोर। कौन थे प्यारे साथियों? रविंद्रनाथ टैगोर। इसका मतलब ये निकल कर आया कि रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत का भी राष्ट्रगान लिखा है, बांग्लादेश का भी राष्ट्रगान लिखा है और प्यारे बच्चों श्रीलंका का भी राष्ट्रगान लिखा है। इसका मतलब जो हमारे रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने तीन तीन देशों का राष्ट्रगान लिखा है। कितने देशों का? तीन तीन देशों का राष्ट्रगान लिखा है। भारत का लिखा है, बांग्लादेश का लिखा है एंड आपका श्रीलंका का लिखा है। प्यारे बच्चों अभी बता रहा हूं, इतनी डीपली नॉलेज आपको दे दूंगा, अगर आप लोग लगे रहे ना तो स्टैटिक जीके में तुम्हारा कोई सानी नहीं होगा, ऐसी स्टैटिक जीके करा दूंगा तुम्हारी, समझ रहे हो ना आप। तो फिर लिख लो, रविंद्रनाथ टैगोर ने तीन देशों का राष्ट्रगान लिखा है। वो तीन देश कौन कौन से हैं? पहले अपना इंडिया लिखो, इसके बाद में प्लस करके आप यहाँ पे लिखो बांग्लादेश, इसके बाद यहाँ पे आप प्लस करके लिखेंगे प्यारे बच्चों क्या, श्रीलंका, श्रीलंका। ये तीनों देश एशिया महाद्वीप में पड़ते हैं, ये तीनों देश एशिया महाद्वीप में पड़ते हैं। भारत से श्रीलंका की बाउंड्री टच होती है, और भारत से आपकी बांग्लादेश की बाउंड्री भी टच होती है। लेकिन ये बात आप ध्यान रखना, यहां से वाटर बाउंड्री टच होती है और यहां आपकी स्थलीय सीमा टच होती है। अब जरा और आइएगा आगे की तरफ हम लोग चलते हैं। बांग्लादेश की भारत की एक नदी है, भारत की एक नदी है जो भारत की नेशनल रिवर भी कही जाती है। अगर मैं बात करूं अपनी गंगा के बारे में तो प्यारे साथियों गंगा नदी, अगर मैं गंगा नदी की बात करूं तो ये गंगा नदी मेरे प्यारे बच्चों भारत के पांच राज्यों में बहती है, भारत के पांच राज्यों में बहती है और बाद में कहां चली जाती है? बाद में चली जाती है ये बांग्लादेश में। जब ये बांग्लादेश में चली जाती है तो ये लोग हमारे नदी का नाम बिगाड़ देते हैं और प्यारे बच्चों गंगा नदी को बांग्लादेश में एक नया नाम दिया जाता है, जिस नाम को हम लोग पुकारते हैं पद्मा। क्या नाम बोलते हैं प्यारे बच्चों? पद्मा। यानी कि ये लोग हमारी गंगा नदी का एक नया नाम निकालते हैं और जिस नए नाम का नाम क्या है प्यारे बच्चों? पद्मा। लेकिन एक नदी और जाती है, सुनते रहना, एक भी फैक्ट तुम्हारा गलत नहीं होने दूंगा। हमारी गंगा नदी का नाम, जो हमारी गंगा नदी है, जो इंडिया की सबसे बड़ी नदी है, जिसकी लेंथ 2525 किलोमीटर है, जिसकी लेंथ 2525 किलोमीटर है, लेकिन जब वो बांग्लादेश में जाती है तो ये बेवकूफ लोग गंगा नदी का नाम बिगाड़ देते हैं और उसका नाम रखते हैं पद्मा। गंगा नदी तो आती आती है, वहीं पर ब्रह्मपुत्र नदी भी आ जाती है। गंगा नदी तो आती आती है, लेकिन यहीं पर क्या होता है प्यारे बच्चों, ब्रह्मपुत्र नदी भी आ जाती है। ये ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी जब एक साथ मिलती हैं तो मैं यहां लिख देता हूं गंगा प्लस ब्रह्मपुत्र, जब ये बांग्लादेश में जाकर मिलती हैं तब इन दोनों को एक और नया नाम दिया जाता है, तब इनका नाम होता है मेघना। तब इन दोनों का नाम क्या हो जाता है प्यारे बच्चों? मेघना हो जाता है। क्या हो जाता है? मेघना हो जाता है। यहां तक किसी के मन में कोई डाउट हो तो मुझे बताओ, यहां तक कुछ पूछना हो किसी को तो बताइए। ब्रह्मपुत्र की लेंथ कितनी है? तो ब्रह्मपुत्र की लेंथ है बेटा 2900 किलोमीटर। अगर आपसे पूछे सर जी ब्रह्मपुत्र की लंबाई बताओ कितनी है, तो ब्रह्मपुत्र की लंबाई है 2900 किलोमीटर। ठीक है, चलिए यहां तक किसी के मन में कोई डाउट हो, कुछ पूछना चाहते हो, कुछ कहना चाहते हो तो बताइए, किसी को कुछ भी पूछना हो। अब और सुनिएगा, और सुनिए बांग्लादेश से क्या क्या सवाल आ सकते हैं। अब बांग्लादेश से भारत का कुछ जगह को लेकर विवाद चल रहा है, बांग्लादेश और भारत के बीच में विवाद है। पहला विवाद सुन लीजिएगा, पहला विवाद आता है तीन बीघा गलियारा। क्या आता है प्यारे बच्चों? तीन बीघा गलियारा, तीन बीघा गलियारा, या इसे बोलते हैं हम कॉरिडोर भी बोलते हैं बेटा, तीन बीघा कॉरिडोर भी बोलते हैं या तीन बीघा गलियारा भी बोलते हैं। इसे लेकर मेरे प्यारे बच्चों सर ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में नाम से कहते हैं।
यमुना के नाम से। ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में यमुना के नाम से जानते हैं, लेकिन जब ये गंगा से मिल जाती है तब इसको क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों? तब इसको कहा जाता है मेघना। आपको फिर से बता दूं, सवाल पूछेगा कि तीन बीघा गलियारा को लेकर किस देश के बीच विवाद है, तो आपको बता दूं ये रवि नाम का लड़का कौन है? बेवकूफ, शिवानी कौर के नाम से ही आईडिया क्या आपकी? पागल हो क्या? ये क्या तरीका है भाई, लड़कियों के नाम ले लेके आप कमेंट्स करते हो, यही सब कुछ करने आते हो क्लास में? हद होती है यार, इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं है तुम्हारे अंदर। शर्म करो यार थोड़ी बहुत। आप बड़े बच्चे हो, सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, किस नाम से तुम्हारी आईडी है? शिवानी के नाम से आईडी है तुम्हारी, ये वो फलाना ठिकाना, बिल्कुल पागल हो यार। इंसानियत नाम की चीज होनी चाहिए। हो सकता है जिस लड़की का नाम आप ले रहे हैं वो आपकी कोई दूर के रिश्तेदार की बहन लगती हो, वो किसी और नाम की लड़की, किसी और नाम से आईडी उसने बना रखी हो, हो सकता है वो तुम्हारे मामा की बेटी हो, बुआ जी की बेटी हो, और जब उसकी करतूत आपकी पता चलेगी, उस क्या सोचेगी वो लड़की? पागल हो गया दिमाग से? रवि भाई मैं आपको लास्ट बार कह रहा हूं, समझ रहे हो ना? और एक बार नहीं, कम से कम मैं आपको दस बार टोक चुका हूं कि यार ये काम मत कीजिए, लेकिन आप नहीं मानते। अरे आपको रिश्ता निभाना है तो घर पे बैठ के निभाइए ना, क्लास है ये। उन बच्चों को डिस्टर्ब मत करो जो बिल्कुल पढ़ने आए हैं यहाँ पे, उनका पेपर है। हद होती है यार, मैं कभी किसी को नहीं बोलता इतनी तेज, लेकिन तुम लोग गुस्सा करवा देते हो बहुत ज्यादा, मजबूरी है यार। अब देखो, तीन बीघा गलियारा को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है, तो तीन बीघा गलियारा को लेकर मेरे प्यारे बच्चों आपको बता देना चाहता हूं, भारत और श्रीलंका के बीच विवाद है, सॉरी माफी चाहूंगा, भारत व बांग्लादेश के बीच विवाद। लेकिन यह विवाद क्या था, आजकल ये विवाद खत्म हो गया है। इसका 70% हिस्सा लगभग बांग्लादेश को और 30% भारत के पास आ गया है और ये विवाद लगभग लगभग खत्म हो गया है। एक नदी है जिस नदी का नाम है तीस्ता नदी, तीस्ता नदी। इस तीस्ता नदी को लेकर भारत और बांग्लादेश के बीच में विवाद चल रहा था, भारत व बांग्लादेश के बीच में विवाद चल रहा था, जो आज पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है। तो फिर से आपको बता दूं, फिर सुन लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, तीन बीघा गलियारा भारत और पाकि-, भारत और बांग्लादेश के बीच में विवाद चल रहा है। चलिए रवि जी, जो आप इतने एटीट्यूड में बात कर रहे हैं, मुझे आप जैसा बच्चा बिल्कुल भी पसंद नहीं है, और वो भी क्लास में आप किसी को मेरे सामने इस तरीके से बात तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते, चाहे आप कितने सही हैं कितने गलत हैं, I don't know, but आप नहीं बोल सकते ऐसा। और अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझसे मिल सकते हैं पर्सनली, जहां तुम्हारा मन करे, लेकिन किसी बच्चे का नाम लेके नहीं यार, सब तुम आपस में भाई भाई हो। अगला पॉइंट सुनिए, तीस्ता नदी को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है? तो भारत और बांग्लादेश के बीच में विवाद चल रहा है। अब तुमको जो ना इस तरीके से मुझे तुम मजबूर कर रहे हो दूसरे टीचरों की तरह बनने पर, तो भैया हो गया पवन मजबूर, और तुम्हें आज हम दिखाता हूं। चलिए बात करो मेरे प्यारे साथियों किसकी, अब हम बांग्लादेश की बात करते हैं। जब हम बांग्लादेश की बात करते हैं, मत पढ़ो तो मेरे पास पीडीएफ है, पीडीएफ लगा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो राजधानी क्या है, राजधानी है ढाका। अगर आपको ढाका याद हो, अगर आपको ढाका याद हो तो सन <laughs> ये बात सन 1906 की है। कब की बात है? ये बात सन 1906 की है कि बांग्लादेश के ढाका में जाकर, बांग्लादेश के ढाका में जाकर सन 1906 में क्या हुआ था मेरे प्यारे साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूं। यहां पर हुई थी मुस्लिम लीग की स्थापना। क्या हुई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना। कई बार पेपर में पूछा जा चुका है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी। तो प्यारे बच्चों, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी। आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? हाँ, तीस्ता नदी मैटर खत्म हो गया है। मैं आपसे पूछ रहा हूं मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, पढ़ते रहो। मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना सलीमुल्ला खां। कौन था प्यारे बच्चों? सलीमुल्ला खां व आगा खां ने मिलकर की थी। किसने? आगा खां ने मिलकर की थी। फिर से आपको बता देना चाहता हूं, बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। और प्यारे बच्चों इनकी जो करेंसी है, जैसे हमारी करेंसी क्या है, इंडिया की करेंसी क्या है प्यारे बच्चों? इंडिया की करेंसी की अगर मैं बात करूं तो इंडिया की करेंसी रुपया है। लेकिन अगर हम बात करें बांग्लादेश की करेंसी क्या है, तो बांग्लादेश की करेंसी है टका। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? टका। यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो प्रधानमंत्री मेरे प्यारे बच्चों शेख हसीना है। अगर हम बात करें शेख हसीना, ये वही शेख हसीना है मेरे प्यारे बच्चों जो आपकी शेख मुजीबुर रहमान की बेटी है। फिर से आपको बता दूं, ये जो आपकी शेख हसीना है ये आपकी मुजीबुर रहमान की बेटी है। किसकी बेटी है? शेख मुजीबुर रहमान की बेटी है। शेख मुजव्विर मुजव्विर रहमान की बेटी है। और शेख मुजीबुर रहमान कौन है? बांग्लादेश के राष्ट्रपिता हैं। कौन है प्यारे बच्चों? बांग्लादेश के राष्ट्रपिता हैं। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट आपको बता दूं, राष्ट्रपिता कौन, राष्ट्रपति कौन है? अब्दुल अबुल हमीद। अब्दुल हमीद वहां के कौन है मेरे प्यारे बच्चों? प्रेसिडेंट है। अगला पॉइंट देखिए, नोट करते रहिएगा इन चीजों को सभी को। अगले पॉइंट पर मैं आपको लेके चलता हूं प्यारे बच्चों, भारत के पांच राज्य ऐसे हैं, भारत के पांच राज्य ऐसे हैं जिनकी सीमा बांग्लादेश से लगती है। भारत के पांच राज्य ऐसे हैं जिनकी सीमा बांग्लादेश से लगती है। वो पांचों राज्य कौन कौन से हैं? अगर आप बिना इसके पढ़ते तो मैं ट्रिक बताता। बांग्लादेश भारत के पांच राज्यों से अपनी सीमा टच करता है, जिनमें पहला हो गया पश्चिम बंगाल, दूसरा हो गया आपका असम, क्या हो गया बच्चों? असम, और तीसरा हो गया आपका मेघालय, चौथा हो गया आपका त्रिपुरा, और पांचवा हो गया बच्चों मिजोरम। क्या हो गया बच्चों? मिजोरम। ये सवाल SSC ने ही पूछा है, कहां पर? सीएचएसएल में, कि कितने राज्यों से अपनी बांग्लादेश सीमा टच करता है, तो वो आपके सामने लिख दिया कितने राज्यों से सीमा टच करता है बेटा, पांच राज्यों से अपनी सीमा टच करता है। और वो पांच राज्य कौन कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। यहीं पर एक सवाल थ्योरी से पढ़ाओ, ऐसे नहीं, थ्योरी तो पढ़ा रहा हूं पूजा, और क्या पढ़ा रहा हूं आपको। एक बात और सुन लीजिएगा, मैं आपको बता दूं, ये जो त्रिपुरा है, नोट करके लिखना, त्रिपुरा भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसे बांग्लादेश ने तीन तरफ से कवर किया हुआ है। नोट करके लिख लो, नोट करके लिख लो कि त्रिपुरा बांग्लादेश ने, त्रिपुरा बांग्लादेश ने तीन तरफ से, तीन तरफ से कवर किया हुआ है, मतलब तीन तरफ से ढका हुआ। लिखो भैया जल्दी से, जल्दी जल्दी लिखिएगा।
चले भैया चले, चलो अगला देखो बच्चों, अगला आपको बताऊंगा, इसकी ट्रिक भी बताऊंगा। ट्रिक देखो, इसकी ट्रिक होती है प्यारे साथियों, अगर आप लिखना चाहो इसकी ट्रिक बता दो। ट्रिक प्यारे बच्चों, इसकी ट्रिक बता दूं, इसकी ट्रिक है मित्र बंगाल में आम है, मित्र बंगाल में आम है। देखो भैया ये इसकी ट्रिक है, मित्र बंगाल में आम है। मित्र का मतलब मैं का मतलब मिजोरम, ती का मतलब त्रिपुरा, बंगाल हो गया, और प्यारे बच्चों ये हो गया आपका असम, और ये हो गया आपका मेघालय। फिर सुन लीजिएगा आप, ट्रिक लिख लो इसकी फटाफट। अंकिता बेटा थ्योरी तो पढ़ा रहा हूं और क्या पढ़ा रहा हूं। ये देखो, मित्र बंगाल में आम है, मित्र बंगाल में तो आम मिलते हैं खाने को। और प्यारे बच्चों इंडिया का बॉर्डर का नाम क्या है स्नेहा? तो उसका नाम है जीरो बॉर्डर। क्या नाम है? जीरो बॉर्डर। फटाफट लिख लो। अगला देखिए, भारत की सबसे बड़ी स्थलीय सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है, जिसकी कुल लंबाई लगभग लगभग चार हजार छियानवे पॉइंट छह भी कह सकता है, या फिर आपका जवाब आजकल चार हजार सत्तानवे किलोमीटर भी आ रहा है। आजकल पेपर में यह भी आ रहा है। तो प्यारे बच्चों आप लिख लो, मित्र बंगाल में आम मिलते हैं। क्या करना है प्यारे बच्चों? मित्र बंगाल में आम मिलते हैं। अगर आम खाने हैं तो कहाँ जाना होगा? बंगाल जाना होगा। बंगाल मतलब बांग्लादेश जाना होगा। देखो फिर से आपको बता दूं, एम का मतलब हो गया मिजोरम, तय का मतलब हो गया त्रिपुरा, बंगाल पश्चिम बंगाल, आ का मतलब हो गया असम, और मैं का मतलब हो गया मेघालय। यानी कि ये वो भारत के पांच राज्य हैं जिनसे बांग्लादेश अपनी सीमा टच करता है। ठीक है बच्चों, अगले पॉइंट की तरफ अगर मैं लेकर चलूं, सवाल पूछता है कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसे बांग्लादेश ने तीन तरफ से कवर किया हुआ है। ऐसा कौन सा राज्य है जिसे बांग्लादेश ने तीन तरफ से कवर किया हुआ है, तो वो कौन सा राज्य है? तो प्यारे साथियों वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूं। मैप, जो बच्चे मैप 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 चिल्ला रहे हैं उनको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, मैं मैप से ही पढ़ाता आपको, लेकिन अब तुम्हारी बात तो बिल्कुल ना मान के अब अपनी बात मानूंगा, ठीक है, और तुम्हें अपनी मर्जी से पढ़ाऊंगा अब मैं। अगला पॉइंट आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, किससे कितनी सीमा टच होती है ये भी मैं लिख कर लेके आया हूं। किससे कितनी सीमा टच होती है ये भी आप देख सकते हैं। सबसे ज्यादा सीमा टच किससे हो रही है? पश्चिम बंगाल से 2217 किलोमीटर, त्रिपुरा से 856 किलोमीटर। लेकिन एक बात और आपको बता दूं, त्रिपुरा को तीन तरफ से, तीन तरफ से घेर रखा है, तीन तरफ से घेर रखा है किसने? मेरे प्यारे बच्चों बांग्लादेश ने त्रिपुरा को तीन तरफ से घेर रखा है। इतना डीपली तुम्हारे पेपर में कभी भी नहीं आएगा, लेकिन फिर से मैं आपको बता दूं, चलो बच्चों, अगर आपसे पूछे मेघालय से कितनी सीमा लगती है तो 443 किलोमीटर लगती है। मिजोरम से पूछे तो 318 किलोमीटर लगती है। असम से पूछे तो दो कितनी लगती है असम से? दो मुझे बता दो, इससे डीपली भी पढ़ाऊं क्या तुम्हें? इससे डीपली भी पढ़ाऊं क्या तुम्हें मेरे प्यारे बच्चों? लेकिन फिर से बता देना चाहता हूं मेरे प्यारे साथियों, अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ेंगे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं कि तुम्हारे सिलेक्शन को रोक ले। इससे ज्यादा डीपली तुम्हें पेपर में कभी भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, समझ रहे हो ना। अगला पॉइंट आपके सामने लिखा है कि बांग्लादेश और भारत के बीच दुनिया की दो देशों के बीच जो जुड़ने वाली सीमा है वो पांचवी सबसे बड़ी सीमा है, पांचवी सबसे बड़ी सीमा है। ठीक है बच्चों, इसे आप नोट कर लो फटाफट, किस राज्य से कितनी लगती है। एक बात ध्यान रखना कि बांग्लादेश तीन तरफ से घेर रखा है। बांग्लादेश क्या कर रखा है? बांग्लादेश ने तीन तरफ से त्रिपुरा को घेर रखा है। ठीक है, चलो अगला, असम का है दो सौ तिरसठ, टू सिक्सटी थ्री किलोमीटर, लिख लो जल्दी। असम का 263 किलोमीटर है। अगले पॉइंट पर चलिएगा। अगला पॉइंट क्या कहता है, अगर मैं चलूं मेरे प्यारे बच्चों, देखो बांग्लादेश के कुछ प्रतीक देख लीजिएगा। जैसे मेरे प्यारे बच्चों यहाँ देखो बस राष्ट्रीय पशु रॉयल टाइगर और राष्ट्रीय वृक्ष आम का पेड़, चिड़िया आपके सामने लिखी है, ये नहीं पूछा जाएगा कभी भी, ना भाषा पूछी जा रही है। अब सीधा मैं आपको लेके चलता हूं कहां पर, सीधा मैं आपको लेके चलता हूं प्यारे साथियों बांग्लादेश की कुछ महत्वपूर्ण नदियां। बांग्लादेश की कुछ, सर जी थोड़ी सी स्पीड तेज करके पढ़ाइए। हाँ ठीक है, थोड़ी सी तेज स्पीड कर लेते हैं। देखो बच्चों स्पीड तेज करी तो बांग्लादेश की कुछ फेमस नदियां हैं। पद्मा नदी जो गंगा नदी के नाम से जानी जाती है, यमुना नदी जो आपकी ब्रह्मपुत्र नदी है, तीस्ता नदी जिसको लेकर भारत और बांग्लादेश के बीच विवाद चल रहा था, आज खत्म हो चुका है। प्यारे बच्चों मेघना नदी, मेघना नदी आपकी बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र मिलती है तो मेघना कहलाती है। एक नदी वहां पे फैनी, एक भद्रा, एक धालेश्वरी, ये वहां की फेमस नदी है जो पेपर में पूछी जाती रही है कि बांग्लादेश में कौन कौन सी नदी है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैंने आपको बता दी। और बांग्लादेश से अगर सवाल पूछेगा तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान रखना, बांग्लादेश से अगर कोई सवाल पूछेगा तो या तो ये सवाल आता है या ये सवाल आता है। इन दोनों की धारा, इन दोनों की जो संयुक्त धारा होती है जिसे हम लोग बोलते हैं मेघना, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं मेघना, ये पेपर में ज्यादा पूछी जाती है। और एक और नदी जो हर कांस्टेबल के पेपर में आ रही है वो है आपकी तिस्ता, कि तिस्ता नदी को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद था, और विवाद था भारत और पाकिस्तान के बीच, भारत और बांग्लादेश के बीच में, जिसे खत्म कर दिया गया है। आज उस विवाद को खत्म कर दिया गया है। जैसे एक सवाल पूछ रहा हूं आपसे, सिंधु नदी को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद है, जल्दी बताओ।
समय कम है, जल्दी बताइए सिंधु नदी को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है? जल्दी बताओ दोस्तों, सिंधु नदी को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है? सिंधु नदी को लेकर किन दो देशों के बीच विवाद चल रहा है? एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दोगे तो कोई बुरा नहीं मानूंगा मैं। थोड़ा सा लाइक भी कर लो यार, शेयर भी कर लो, मान जाओ। चलो भैया, अगर आपने ये सब क्लियर कर लिया है तो अब आ जाओ मेरे प्यारे साथियों किस पर, अब आ जाओ। मैं थोड़ा सा तुम्हें हंसाने की कोशिश करता हूं, काफी देर से हम लोग बोर हो रहे हैं, तुम लोग बोर हो रहे हो, तो तुम्हें हंसाने का काम, तुम्हें पीटने का काम वो सारे मैं करता हूं, लेकिन अब थोड़ा सा तुम्हें हंसाता हूं। एक और देश है जिसका नाम है चाइना। आज तुम अब लोग क्या पढ़ोगे मेरे प्यारे बच्चों? अब तुम लोग पढ़ने वाले हो चाइना, यानी कि अब तुम चाइना पढ़ोगे और चाइना से जो भी सवाल आते हैं मात्र 10 से 12 मिनट में हम लोग क्लियर कर लेंगे। हम 10 से 12 मिनट में क्लियर कर लेंगे। सबसे पहला सवाल कि चाइना से भारत की कितनी सीमा लगती है, पहला सवाल। तो प्यारे बच्चों, चाइना से जो भारत की सीमा लगती है वो मेरे प्यारे लाडलो, सीमा की अगर मैं बात करूं तो सीमा लगती है 3488 किलोमीटर। कितनी सीमा लगती है प्यारे साथियों? सीमा लगती है 3488 किलोमीटर। अब दूसरी बात आती है कि चाइना और इंडिया के बीच आपको बताना है बाउंड्री का नाम क्या है, यानी कि इनकी सीमा रेखा का नाम क्या है, सीमा रेखा का नाम क्या है, सीमा रेखा का नाम क्या है, ये भी बताइएगा कि इन दोनों के बीच सीमा रेखा का नाम क्या है। किसी को पता है कि इन दोनों के बीच में सीमा रेखा का नाम क्या है? तो बाबू जिसको ना पता हो वो सब लिख लीजिएगा कि इन दोनों के बीच जो सीमा रेखा थी उसका नाम है सर मैकमोहन। क्या नाम है? मैकमोहन। अब बात आती है मेरे प्यारे बच्चों, इनका बॉर्डर की अगर मैं बात करूं तो बॉर्डर कितना लग रहा है, तो 3488। तो प्यारे बच्चों एक बात और ध्यान रखना, एक बात और, हाँ, इंडिया और चाइना का रिलेशन कैसा है, इंडिया और चाइना का रिलेशन कैसा है, आराम से पढ़ो। देखो बिना पीडीएफ के मैं अच्छा पढ़ाऊंगा और पीडीएफ से मैं इतना अच्छा नहीं पढ़ाता हूं, ध्यान रखना, मैं बिना पीडीएफ के और ज्यादा बेटर पढ़ाऊंगा, ये बात सुन लो बस आप। इंडिया और चाइना के बीच अगर मैं रिलेशन की बात करूं तो प्यारे साथियों आप सभी जानते हैं कि इंडिया कब आजाद हुआ, तो मेरे प्यारे बच्चों इंडिया आजाद हुआ 1947 में, ठीक है। और इंडिया और चाइना के बीच में, इंडिया और चाइना के बीच में एक एग्रीमेंट होता है। इंडिया और चाइना के बीच में, यानी कि भारत और पाकिस्तान के बीच में, भारत व पाकिस्तान के बीच में मेरे प्यारे बच्चों क्या होता है, एक समझौता होता है। और जिस समझौते का नाम हुआ करता था, जिसका नाम था पंचशील एग्रीमेंट या पंचशील समझौता। क्या है बच्चों? पंचशील समझौता। सुन लो ध्यान से, आपसे पूछेगा कि बताइए पंचशील समझौता किस किस के बीच में हुआ, तो आपका जवाब आएगा मेरे प्यारे बच्चों भारत, ओ हो भारत, ये पाकिस्तान बार बार आ रहा है, भारत व चाइना के बीच में एक समझौता हुआ जिसका नाम था पंचशील समझौता। कितने बच्चे जानते हैं कि पंचशील समझौता कब हुआ था और पंचशील समझौता क्या है? आप ये भी जानते हैं मेरे प्यारे साथियों कि पंचशील समझौता हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। एक बात आप ये भी जानते हैं कि चाइना ने भारत पर आक्रमण कब किया था, तो ये भी मैं आपको बता दूं, भारत पर चाइना ने आक्रमण, भारत पर चीन ने आक्रमण कब किया था? चीन ने आक्रमण कब किया था? तो ये भी सवाल पेपर में पूछा गया है। ये किया था 1962 में। कब किया था प्यारे बच्चों? 1962 में। कितने बच्चे जानते हैं कि पंचशील एग्रीमेंट क्या है? पंचशील एग्रीमेंट के बारे में कितने बच्चे जानते हैं वो हाथ उठाओ कि सर मुझे पता है पंचशील एग्रीमेंट क्या है। और हाँ, स्टैटिक जीके का बैच जितने बच्चे लेना चाहते हो वो सिर्फ अपनी क्लास में आज पीएम लिख के बताओ जरा। वो सभी बच्चे लिखो 4 पीएम जो स्टैटिक जीके का बैच लेना चाहते हैं, सभी बच्चे जो स्टैटिक जीके का बैच लेना चाहते हैं वन फोर्टी नाइन रुपीज में, वो सभी लिखेंगे मेरे प्यारे साथियों क्या 4 पीएम, 4 पीएम, 4 पीएम। तो मुझे पता लग जाएगा भाई इतने बच्चे हैं, इतने ही बैच में हम लोग सीट रखेंगे। जल्दी बताइएगा फटाफट, जल्दी बताओ, मात्र पांच मिनट बची हैं, पांच मिनट में मुझे सब कुछ खत्म कराना है। इसके बाद मैं तीन देश पढ़ाता हूं जहां सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। जल्दी से बताओ प्यारे साथियों, 4 पीएम लिखेंगे सभी बच्चे तो बैच आएगा, वरना नहीं आएगा। ये बात आप ध्यान रख लीजिएगा, एकदम आपको बता रहा हूं। कल वो आपको मिलेगा, वो बैच कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, सुन लो। बैच मिलेगा बुधवार के दिन। कब मिलेगा मेरे प्यारे साथियों? वेडनेसडे के दिन मिलेगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट क्या आता है, पंचशील एग्रीमेंट क्या था? ये था आपका उन्नीस सौ चौवन में हुआ था और यहाँ एक नारा निकला था मेरे प्यारे बच्चों, क्या यहाँ एक नारा निकला था जिसका नाम था हिंदी चीनी भाई भाई। क्या निकला था? हिंदी चीनी भाई भाई। ये पेपर में सवाल आ चुका है कि बताइए हिंदी चीनी भाई भाई नारा कब निकला था? हिंदी चीनी भाई भाई कब नारा निकला था? अरे चीनियों की तो इतनी औकात भी नहीं कि वो भारतीयों के सामने हंस भी सकें। क्या चीनी यार हमसे टकराएंगे, उनमें इतनी भी ताकत नहीं कि कोई चीनी भारतीयों के सामने हंस भी सके। उसका कारण क्या है? देखो मेरा नाम पवन मोरल और कोई चाइना का आदमी होता उसका नाम होता आंगशांग शुशी, समझ रहे हो ना, उसका नाम कुछ इस तरीके से मिलता, मिकियांग सिकियांग टिकियांग, कुछ ऐसे नाम उसके होते। तो चाइना वाले जो व्यक्ति होते हैं उनकी आंखें थोड़ी छोटी होती है। जो चाइना वाले आदमी होते हैं उनकी आंख बड़ी छोटी होती है। अब मान लो मेरे सामने एक चाइनीज खड़ा है, अब कोई बात हो गई, वो हंस पड़ा, मैंने एक गाल पर रैपट मारा, क्योंकि हंसते ही तो उसकी आंख बंद होगी। अब मुझसे पूछा भैया किसने माना, मैंने कहा मुझे तो मतलब है नहीं, मैंने तुम्हारा नहीं आपकी गाल पे चाटा। तो भैया उनकी तो इतनी हिम्मत भी नहीं कि वो हमसे हंस भी सके हमारे सामने, समझ रहे हो ना, वो नहीं हंस पाएंगे। लेकिन ये एग्रीमेंट था क्या, आप में से जो भी बच्चा जानता हो मुझे कमेंट बॉक्स करके ये जरूर बताना कि ये पंचशील एग्रीमेंट है क्या।
पंचशील एग्रीमेंट पांच सिद्धांतों पर रखा गया था। कितने सिद्धांतों पर? पांच सिद्धांतों पर रखा गया था। ये पांच सिद्धांत हमारी क्लास में कितने बच्चे जानते हैं कि पांच सिद्धांत कौन कौन से? अरे इतना दिमाग कहाँ है उनमें यार। चलो टिप टॉप बॉय भैया पढ़ ले मेरे दोस्त, पढ़ ले, मेरा दिमाग यही है, तुम भी यही हो। हिंदी चीनी भाई भाई ये नारा कब निकला था? तो ये मैंने आपको बता दिया है। जिस बच्चे ने अभी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक कर दो। भाई टिप टॉप बॉय भैया तुम दिमाग से पैदल हो क्या थोड़े बहुत? जो बच्चा बताएगा ऑफलाइन कमेंट्स करके एक सवाल, जिन सभी बच्चों को पता होगा तो कल मैं उनका नाम लूंगा, सुन लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों। अब सवाल है आपके लिए, ये रहा, आपको बताना है जो कल आप बताएंगे कि भूटान से भारत की कितनी सीमा लगती है। भूटान से भारत की कितनी सीमा लगती है, ये आप सभी बच्चे मुझे ऑफलाइन कमेंट्स करके बताएंगे। मैं आप सभी बच्चों के ऑफलाइन का वेट करूंगा, ऑफलाइन कमेंट का। और आप सभी बच्चों को स्टैटिक जीके का बैच कब मिलेगा प्यारे बच्चों? स्टैटिक जीके का बैच बुधवार के दिन मिलेगा। कब मिलेगा? बुधवार के दिन वन फोर्टी नाइन रुपीज में आपको बैच मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, सिर्फ वन फोर्टी नाइन में। ठीक है दोस्त, चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करूं उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी बच्चा मुझे सही जवाब देगा ऑफलाइन में, मैं उसका नाम क्लास में आके जरूर लूंगा। जो भी बच्चा ये चाहता है कि मैं पवन सर के साथ जुड़कर उनसे gs पढ़ना चाहता हूं, जो भी बच्चे सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं या सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, आप किसी भी बैच में जाना चाहते हो तो प्यारे साथियों आपको क्या करना होगा, आपको सिर्फ मेरे कोड का यूज करना होगा। और मेरा कोड क्या है आप में से कुछ बच्चों को पता है, मेरा कोड क्या है आप में से कुछ बच्चों को पता है, जिसको ना पता हो तो प्यारे बच्चे लिख लीजिएगा। मेरा कोड है, क्योंकि आप में से कुछ बच्चे नए हैं, कुछ बच्चे पुराने भी हैं, तो आपको बता दूं मेरे कोड है प्यारे साथियों वाई तीन सौ सड़सठ। फिर सुन लीजिएगा, आपको कुछ नहीं करना, गूगल पे जाओ, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम लिखो। जैसे ही आप अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम लिखते हैं हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है, हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है। प्यारे साथियों आप यहाँ ऑल कोर्स पे आओ, जैसे ही आप ऑल कोर्स पे आओगे तो यहाँ आप SSC पे चले आओ और यहाँ SSC CGL है। मेरे प्यारे साथियों ये SSC CGL का मैं अब आपसे कहना चाहूंगा कि मेरे प्यारे बच्चों अब आप फटाफट क्या करें, मेरे प्यारे बच्चों इस बैच में जुड़ जाएं जहां आपका पहले एग्जाम की और दूसरे एग्जाम की दोनों की तैयारी हो जाएगी, जहां आपके first exam and second exam दोनों की तैयारी हो जाएगी। बस आपको कुछ नहीं करना, यहाँ एक कोड यूज करना है। ये कोड मेरे प्यारे बच्चों वाई तीन सौ सड़सठ।
क्या कोड लगाना है? वाई तीन सौ सड़सठ, और आपकी सीजीएल की पूरी तैयारी हो जाएगी। वाई तीन सौ सड़सठ लगाते ही आपकी सीजीएल की पूरी तैयारी हो जाएगी। चौबीस सौ पच्चीस रुपए में, चौबीस सौ चौदह रुपए में आपको ये बैच मिल जाएगा। मेरा पढ़ाने का तरीका आपको कैसे लगा, क्लास कैसी लगी, आप सभी बच्चे मुझे ऑफलाइन कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। मैं आप सभी के ऑफलाइन कमेंट्स का वेट करूंगा कि प्यारे बच्चों आपको क्लास कैसी लगती है, पढ़ाने का तरीका कैसा लगता है। नहीं, कल मेरी क्लास नहीं होगी, कल नहीं होगी, अब मेरी क्लास आपको बुधवार में होगी और मेरा जो बैच है वो भी आपको शायद बुधवार के दिन ही मिलेगा, समझ रहे हो ना। अगर आप में से किसी भी बच्चे को कोई भी दिक्कत हो, आप मुझे एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। पढ़ाने में पढ़ाने में कोई गलती हो या मतलब कोई आपको कोई ऐसा पॉइंट हो जो समझ में ना आया हो, आप मुझसे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई भी कोड, कोई भी बैच परचेज करते हैं तो प्लीज कोड यूज कीजिए वाई तीन सौ सड़सठ। अगर आप वाई तीन सौ सड़सठ कोड यूज करते हैं तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। दूसरी बात और सुनिएगा, भूटान कल कराऊंगा यार, भूटान रह गया, नेपाल रह गया, अभी तो चाइना भी आधा हुआ है। एक बात और सुन लो, अब कुछ बच्चे ऐसे सीजीएल वाले सोच रहे हैं सर अब तो हम बैच कंप्लीट शायद ना कर पाए, तो वो फटाफट क्या करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, आप टेस्ट सीरीज ले लीजिएगा, कोड यूज करो वाई तीन सौ सड़सठ एस। मैं आप सभी का वेट करूंगा, आप क्लास में जुड़िएगा। और दूसरी बात आपको बता दूं, जो भी बच्चे मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, जो भी बच्चे मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, और टॉपिक क्या है अभी आपको बता दूं, आज की क्लास का जो टॉपिक है वो है फंडामेंटल राइट। क्या है प्यारे साथियों, अभी आपको बता रहा हूं कि आज की क्लास का जो टॉपिक रहने वाला है वो फंडामेंटल राइट रहने वाला है। क्या रहने वाला है? फंडामेंटल राइट रहने वाला है। अगर आप मेरे प्यारे बच्चों जुड़ना चाहते हो तो आज की क्लास से जरूर जुड़िएगा, ये मैं आपको बता देना चाहता हूं। आज की क्लास कैसी लगी, कहीं कोई दिक्कत हो तो मुझे जरूर बताइएगा। लेकिन आपको बता दूं, अगर आप पढ़ना चाहते हो पॉलिटी तो प्यारे साथियों आज शाम चार बजे यानी कि फोर पी एम पर मैं आपको फंडामेंटल राइट पढ़ाऊंगा। ये बात आप ध्यान रखिएगा, एक बार पढ़ के देख लेना, अगर मजा ना जाए ना तो क्लास छोड़ देना और कह के आना कि गुरुजी क्या पढ़ाया तुमने आज, ठीक है। तो ठीक है प्यारे बच्चों, थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।